Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Methi. इस वीडियो में हम एनालिसिस करेंगे ग्रीन बिल्डिंग्स का, कंप्लीट पिक्चर को जानेंगे Mindmap के जरिए। Let us start. सबसे पहले we will understand the present status about buildings. जितना हमारे देश का टोटल एनर्जी कंजप्शन होता है, चालीस परसेंट से ज़्यादा वो बिल्डिंग्स करती हैं। जो एनर्जी यूज़ हो रहा है वो बिल्डिंग्स में एनुअली आठ परसेंट से बढ़ता जा रहा है। It is increasing at eight percent annually. और if conventional efficient building practices continue then buildings will account for over seventy percent of emissions by two thousand fifty. इससे इंडिया की ग्रीन एमिशंस को काफ़ी ज़्यादा थ्रेट होता है। अब ग्रीन बिल्डिंग्स की अगर हम बात करें, कन्वेंशनल बिल्डिंग्स हमने समझ लिया खतरे की निशानी है, लेकिन जो ग्रीन बिल्डिंग्स है वो अभी डेवलपमेंट स्टेज में है और केवल अभी अपने देश में फिफ्टी परसेंट बिल्डिंग्स ऐसी है जिनको हम ग्रीन कह सकते हैं, यानी जो आ, जिनका इको फ्रेंडली एनर्जी कंजप्शन होता है। नीड क्यों है ग्रीन बिल्डिंग्स की? सबसे पहले तो इम्पैक्ट ऑन इन्वायरमेंट या फिर जो एनर्जी डिमांड है उस पर इम्पैक्ट जो होता है। Second, it reduces heat waves और it is called as urban heat island effect, जिसमें आपकी ये ग्लासेस की बिल्डिंग्स की वजह से और ये वार्म टेम्परेचर हो जाता है और सिटीज़ में तापमान टेम्परेचर काफ़ी बढ़ जाता है। लो एनर्जी कॉस्ट आती है बाद में। कन्वेंशनल बिल्डिंग जो में एनर्जी कॉस्ट आती है और जितनी ग्रीन बिल्डिंग्स में आती है, दोनों में एक टाइम पे बहुत बड़ा गैप आ जाता है। इनिशियल कॉस्ट और डिज़ाइन कॉस्ट फिर हाई है, लेकिन लॉन्ग टर्म में जाके देखेंगे तो फिर जो इलेक्ट्रिसिटी बिल्स और जो ये बचत होती है ग्रीन वगैरह ग्रीन एक्टिविटीज़ में, इससे फिर वो बराबर हो जाता है। पेंडेमिक के बाद ग्रीन बिल्डिंग्स की वैसे काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत बढ़ गई है, क्योंकि अब जो रेसिडेंशियल हाउसेज में जो रहते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा समझ आ गया अब कि अब हेल्थी रहना ही सबसे सही चीज़ है, पैसे का क्या करोगे। तो पोस्ट कोविड के बाद इंडिविजुअल्स काफ़ी ज़्यादा एक आशा लेके चल रहे हैं, अपने हेल्थ और को लेके काफ़ी कॉशियस हैं और वो ऐसी बिल्डिंग्स में रहना चाहते हैं जहाँ पे बेटर वेंटिलेशन सिस्टम हो, डे लाइट अच्छे से आती हो और फ्रेश वाटर अवेलेबिलिटी हो। तो ग्रीन बिल्डिंग्स में इनकी पूरी की पूरी व्यवस्था होती है। डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग रेस्पिरेटरी और लंग डिसीज़ जो है वो एसोसिएटेड है पुअर इंडोर इन्वायरमेंट क्वालिटी से, और ये three of the top five causes है डेथ का। ठीक है, तो ग्रीन होम्स और ऑफिस की वजह से नेचुरल लाइट आती है अंदर और आर्टिफिशियल लाइट थोड़ी कम रहती है। उसमें स्पेस की उसमें व्यवस्था की जाती है ऐसी ताकि जो सन की लाइट है, जो नेचुरल लाइट है, वो अंदर आए। नेचुरल डे लाइट के आने से क्या होगा, स्ट्रेस लेवल घट जाएगा एम्प्लॉय का, थोड़ा साइकोलॉजिकल कंफर्ट मिलेगा, एम्प्लॉयज़ की प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी। दूसरा रीजन, इंडिया एक लीडर बनना चाहता है क्लाइमेट चेंज से लड़ने में, ग्रीन एनर्जी के मामले में। चाइना और इंडिया इस मामले में कंप्लीट कम्पीट कर रहे हैं। So India's green economic recovery को देखते हुए और इंडिया का रोल देखते हुए ये काफ़ी ज़्यादा हमें ज़रूरत महसूस होती है। कोविड के बाद हमें बिल्ड बैक बेटर की काफ़ी आवश्यकता महसूस हुई, यानी उन सेक्टर्स में इन्वेस्ट करना चाहिए जहाँ पे पैसे भी आ सके, जॉब्स भी बढ़ सके, एम्प्लॉयमेंट भी बढ़े, इकोनॉमी भी बढ़े और साथ में ग्रीन ग्रोथ भी बढ़े। यानी अब कंजर्वेशन और डेवलपमेंट को लेकर साथ चलना पड़ेगा और उसको साथ लेके तब चल सकते हैं जब ऐसे सेक्टर में आप पैसा लगाओ जो दोनों को संभाल के रखे, कंजर्वेशन और हमारी इन्वायरमेंट या फिर कंजर्वेशन और डेवलपमेंट को। चैलेंजेस क्या क्या है? चैलेंजेस ये हैं कि सबसे पहले तो हाई इनिशियल कॉस्ट मैंने बता दिया, 18% ज़्यादा कम से कम कन्वेंशनल बिल्डिंग से कॉस्ट लगती है। और अभी टेक्निकल एक्सपर्टाइज भी इतनी नहीं है, हर कोई एक्सपर्ट नहीं है ग्रीन बिल्डिंग्स के मामले में, ग्रीन प्रोजेक्ट्स के मामले में, तो फिर थोड़ा बहुत पैसे की दिक्कत आती है। दूसरी बात, अवेयरनेस अभी काफ़ी इतनी नहीं है, ठीक, ठीक है, अभी सिविल सोसाइटी में थोड़ा बहुत अवेयरनेस है, पर अभी आम लोगों को इसकी ज़रूरत महसूस नहीं हुई है। सिटीज़ में भी लोगों को महसूस हुआ है, लेकिन इस लेवल तक नहीं पहुंची है चीज़, और प्रॉपर गवर्नमेंट रूल्स और रेगुलेशन नहीं है ताकि इसका लार्ज स्केल इंप्लीमेंटेशन हो सके। और इसमें एडिशनल क्लियरेंस की ज़रूरत पड़ती है, जो ग्रीन बिल्डिंग होती है, जो कोड होते हैं, तो उनकी एडिशनल क्लियरेंस और अप्रूवल की ज़रूरत पड़ती है ताकि आपको ग्रीन बिल्डिंग सर्टिफाई कर सके। और फिर इतने इंसेंटिव भी नहीं है, है इंसेंटिव, ऐसी बात नहीं है कि इंसेंटिव नहीं है, है but they are few to encourage adoption of green buildings. So incentives को बढ़ाना पड़ेगा। और जो है अभी वो यूनिफॉर्म नहीं है। फॉर एग्जांपल अभी हम देखेंगे कई सारी स्टेट्स ने अपने अपने इंसेंटिव चला रखी है ग्रीन बिल्डिंग्स को बढ़ाने के लिए, तो ऐसे स्टेट जो इंसेंटिव नहीं दे रहे हैं उनमें कैसे ग्रीन बिल्डिंग बढ़ेगी, तो वहाँ पे तो पोल्यूशन ऐसे और क्लाइमेट चेंज का असर ऐसे बढ़ता जाएगा, तो यूनिफॉर्म भी तो करना पड़ेगा। तो अभी हम क्या कह सकते हैं कि गवर्नमेंट का रोल और बैंक्स का रोल इसमें क्या है। सबसे पहले तो गवर्नमेंट ने बिल्डिंग्स के लिए ग्रीन रेटिंग लेके आई, गृहा नाम है उसका, ठीक है। गवर्नमेंट ने मैंडेट किया जितनी भी सेंट्रल गवर्नमेंट और पीएसयू बिल्डिंग्स उनको 3 स्टार रेटिंग मिलनी चाहिए गृहा के अंदर, ठीक है। इस रेटिंग में क्या होगा, रेटिंग में यह है कि अपने जो रिसोर्सेज का यूज़ आप कर रहे हो 30% तक कम कर दो, एनर्जी इंटेंसिटी 30% तक आपकी कम होनी चाहिए। और मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंदर ये स्कीम भी आई, इको निवास संहिता ग्रीन हाउसिंग स्कीम। और कई सारे स्टेट गवर्नमेंट ने तो प्रॉमिस किया है कि गृह प्रोजेक्ट्स के लिए हम फ्लोर टू एरिया रेशियो भी बढ़ाएंगे, यानी कि जितना ज़्यादा इंसेंटिवाइज कर सकते हैं करेंगे। जैसे आंध्र प्रदेश ने 25% सब्सिडी दी है टोटल फिक्स्ड कैपिटल इन्वेस्टमेंट पे अगर ग्रीन प्रोजेक्ट के मामले में। तमिलनाडु महाराष्ट्र में तो ग्रीन बिल्डिंग्स बढ़ती जा रही है, इस लेवल पे नहीं है लेकिन बढ़ रही है और स्टेट्स के मुकाबले। कर्नाटका गवर्नमेंट ने इंसेंटिव दिया, जैसे प्रॉपर्टी टैक्स और स्टाम्प ड्यूटी में रिडक्शन हो जाएगा अगर आप बिल्डिंग प्रोजेक्ट्स बनाओगे जो कि ग्रीन स्टैंडर्ड से मैच करते हो। S B I, yes, yes bank और एक्सिस बैंक और एग्जिम बैंक ने तो एग्जिम जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक है। ये कुछ बैंक्स है जो ग्रीन बॉन्ड इशू कर रहे हैं। अभी ग्रीन बॉन्ड कैसे काम आते हैं मैं आपको बताऊंगा, लेकिन अभी समझो कि हाँ प्राइवेट सेक्टर भी इसमें हाथ मिला रहा है। दूसरी चीज़ हम समझते हैं वे फॉरवर्ड। देखिए आगे हम और सरकार को क्या कर सकते हैं, ऐसी क्या स्टेप्स उठाने चाहिए जिनसे ग्रीन बिल्डिंग्स में काफ़ी ज़्यादा इजाफा हो। प्रधानमंत्री आवास योजना स्कीम आई थी, तो इसको थोड़ा ग्रीन बिल्डिंग्स की तरफ टिल्ट कर सकते हैं। कोशिश ये कर सकते हैं कि ग्रीन बिल्डिंग्स की तरफ ज़्यादा जोर रहे, हालांकि करना मुश्किल है, लेकिन गवर्नमेंट पे जो है इसको ध्यान देना चाहिए। इकोनॉमी के लिए भी काफ़ी ज़्यादा फायदा होगा, वो तो है ही। ग्रीन बिल्डिंग्स में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट चाहिए और बैंक्स को ऐसा इन्वेस्टमेंट प्रोवाइड करना चाहिए ग्रीन बिल्डिंग्स के, ग्रीन बॉन्ड्स के जरिए, ताकि ग्रीन बिल्डिंग्स बनाई जा सके। तो अब बैंक जो है वो होम लोन इंटरेस्ट रेट देते हैं, तो थोड़ा सा ऐसे कर सकते हैं कि जो ग्रीन रेटिंग मैच कर रही है जिन बिल्डिंग्स की, उनमें इंटरेस्ट रेट थोड़ा कम हो जाए और बदले में सरकार उनको थोड़ा इंसेंटिव दे दे। भाई बैंक्स अगर इंटरेस्ट रेट कम कर रहे हैं ग्रीन बिल्डिंग बिल्डिंग से, तो बैंक को क्या फ़ायदा, तो सरकार को बैंक को फिर पैसा देना पड़ेगा, तो इंसेंटिवाइज तो सरकार को करना, सरकार को ही करना पड़ेगा। सब्सिडाइज इंश्योरेंस मॉडल कैसे आएगा कि यहाँ पे कोई डेवलपर है, उसको बिल्डिंग बनानी है, तो वो क्या ले लेगा, एक इंश्योरेंस पॉलिसी ले लेगा इंश्योरेंस कंपनी से कंस्ट्रक्शन से पहले, और वादा करेगा कि इस, इस बिल्डिंग को हम ग्रीन बिल्डिंग बनाएंगे, पूरे स्टैंडर्ड्स के साथ मैच करेंगे, क्वालिटी वैसी लाएंगे जैसे ग्रीन बिल्डिंग की होती है। फिर बैंक्स ये सुन के उसको पैसा दे देगा, ग्रीन क्रेडिट दे देगा, इंटरेस्ट रेट उसकी कम होगी क्योंकि ग्रीन बिल्डिंग है, क्योंकि बदले में बैंक को पैसा मिल रहा है। और जब कंस्ट्रक्शन हो जाएगा बिल्डिंग का तो इन्वेस्टर को पैसा मिल गया, बैंक ने पैसा भी दे दिया, ग्रीन बिल्डिंग भी बन गई। अब मान लो अगर वो ग्रीन बिल्डिंग नहीं बनाता, मान लो पैसा उसने ग्रीन बिल्डिंग के नाम पे ले लिया लेकिन उस जगह उसने लगाया नहीं, तो इंश्योरेंस कंपनी को यहाँ पे पैसा भरना पड़ेगा और पूरा अगर यहाँ पे स्टैंडर्ड मैच नहीं होते हैं तो अब इंश्योरेंस कंपनी के पास पैसा कहाँ से आएगा, वो इंश्योरेंस प्रीमियम लेती रहेगी कंपनी। और हर सेक्टर में ये रिस्क नहीं होगा, जरूरी नहीं है हर इन्वेस्टर ही ऐसा धोखेबाज रहे, ठीक है। तो ग्रीन बिल्डिंग्स बनेंगी, इंश्योरेंस कंपनी को वैसे रिस्क तो उठाना पड़ेगा, लेकिन जरूरत है इसकी इंश्योरेंस मॉडल की। तो ये मैंने चीज़ें बता दी हैं, green bonds, subsidise insurance model और क्या क्या। कंक्लूजन की अगर बात करें, फाइनल ऑप्टिमिस्टिक व्यू लेके चले तो देखो ऐसा है कि हमारे देश में पोटेंशियल काफ़ी ज़्यादा है रेसिडेंशियल कंस्ट्रक्शन का। हाउसिंग फॉर ऑल प्रोग्राम के तहत हमें अभी तो दो करोड़ अर्बन और एक करोड़ रूरल होम बनाने हैं, तो इनमें हम ग्रीन बिल्डिंग, ग्रीन स्टैंडर्ड्स ला सकते हैं, बिल्कुल ला सकते हैं, कोशिश करी जाए तो क्या दिक्कत है। कॉर्पोरेट सेंटीमेंट अभी थोड़ा सा एनर्जी और इन्वायरमेंट की तरफ थोड़ी झुका हुआ है, ठीक है। तो अभी कुछ कंपनीज कार्बन न्यूट्रल प्लेज भी ले रही है। आपको पता है कई कंट्रीज कार्बन न्यूट्रल प्लेज ले रही है, जैसे कई कंट्री कह रही है हम नेट जीरो एमिशन करेंगे, तो कंपनीज भी अब आगे आ रही है, तो क्या कंपनीज की क्रेडिबिलिटी ऐसे बढ़ती है। तो देखते हैं और कितना ज़्यादा यहाँ पे इसमें इजाफा आता है। तो गवर्नमेंट को बैंकिंग सेक्टर के साथ मिलके साथ में इस ग्रीन कंस्ट्रक्शन सेक्टर को फ्यूल करना चाहिए ताकि हम अपना पोटेंशियल अचीव कर पाएँ और साथ में दुनिया को दिखा पाए कि वी आर द लीडर, हम इस मामले में लीडर हैं। चलिए नौ मिनट के अंदर हमारा कंप्लीट एनालिसिस हो गया। रिवीजन के लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। माइंड मैप आपको हमारे Telegram चैनल पे मिल जाएगा, ऐसे माइंड मैप आते रहते हैं, तो Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए। धन्यवाद, गुड बाय।